नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Guruji ka School में। तो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 3 अगस्त 2021 के Current Affairs, जो आपको आपके आसपास हो रही घटनाओं से अवगत कराएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे अन्य लोगों को शेयर भी करें। तो दोस्तों ये हमारे आज के प्रश्न। प्रश्न संख्या एक, इंडियन बैंक ने किस संस्थान के साथ उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है? तो इसका सही उत्तर है आईआईटी मुंबई। इंडियन बैंक ने society for innovation and entrepreneurship IIT Bombay के साथ एक समझौता ज्ञापन में प्रवेश किया है। यह स्टार्टअप और छोटे व्यवसायों के लिए विशेष ऋण सुविधा प्रदान करने की एक पहल है। प्रश्न संख्या दो, किस खिलाड़ी द्वारा 3000 मीटर स्टेपल चेज में राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा गया है? तो इसका सही उत्तर है अविनाश साबले। अविनाश साबले ने 3000 मीटर स्टेपल चेज में राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा। वह टोक्यो में राउंड एक में सातवें स्थान पर रहे। प्रश्न संख्या तीन, किसके द्वारा 2021 हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स जीता गया है? तो इसका सही उत्तर है एस्टेबन ओकन। फ्रांस के एस्टेबन ओकन ने अपनी पहली जीत हासिल करने के लिए 1 अगस्त 2021 को हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स जीता। हैमिल्टन दूसरे स्थान पर आए। प्रश्न संख्या चार, निसार को किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है 2023। निसार यानी नासा और इसरो सिंथेटिक अपर्चर रडार उपग्रह को 2023 की शुरुआत में लॉन्च करने का प्रस्ताव रखा गया है। इसका उद्देश्य उन्नत रडार इमेजिंग का उपयोग करके भूमि की सतह में परिवर्तन का वैश्विक माप करना है। प्रश्न संख्या पाँच, किस देश के सहयोग से भारत में पहली बार हल्की ट्रेन लॉन्च की जाएगी? तो इसका सही उत्तर है इटली। इटली में टीटागढ़ वैगन्स लिमिटेड के संयंत्र ने पुणे मेट्रो कोच के लिए 34 ट्रेनों में से पहली ट्रेन लॉन्च की। भारत में पहली बार कोचों का निर्माण एल्यूमीनियम से किया जाएगा। प्रश्न संख्या छह, इतालवी लग्जरी ब्रांड बिवलेगरी का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर है प्रियंका चोपड़ा। इतालवी लग्जरी ब्रांड बिवलेगरी ने प्रियंका चोपड़ा जॉन्स को वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। बिवलेगरी अपने रत्न आभूषण, घड़ियां, सुगंधित सामान, एक्सेसरीज और चमड़े के सामान के लिए जाना जाता है। प्रश्न संख्या सात, विश्व स्तनपान सप्ताह कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है अगस्त के पहले सप्ताह में। विश्व स्तनपान हर साल एक से सात अगस्त के बीच मनाया जाता है। इसका उद्देश्य बच्चों के स्वास्थ्य और कल्याण दोनों के लिए स्तनपान से होने वाले लाभों को उजागर करना है। प्रश्न संख्या आठ, दो हज़ार इक्कीस लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया है? तो इसका सही उत्तर है साइरस पूनावाला। व्यवसायी साइरस पूनावाला को 2021 के प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार के प्राप्तकर्ता के रूप में नामित किया गया है। यह पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में दिया गया था।
प्रश्न संख्या नौ, किसके द्वारा दुनिया के सबसे तेज धावक का रिकॉर्ड बनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है लैमोंट मार्सेल। इटली के लैमोंट मार्सेल जैकब्स 9.80 सेकंड के समय के साथ पुरुषों की 100 मीटर स्वर्ण पदक दौड़ जीतकर दुनिया के सबसे तेज जीवित धावक बन गए हैं। प्रश्न संख्या दस, हाल ही में किसे महानियंत्रक के रूप में चुना गया है? तो इसका सही उत्तर है दीपक दास। दीपक दास ने 1 अगस्त 2021 को नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है। वह लेखा महानियंत्रक का पद संभालने वाले 25वें अधिकारी हैं। प्रश्न संख्या 11, पीवी सिंधु द्वारा टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीता गया है? तो इसका सही उत्तर है कांस्य पदक। भारतीय स्टार शटलर पीवी सिंधु ने महिला एकल में चीन की ही बिंग जियो को हराकर टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है। पीवी सिंधु ने लगातार दो व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनकर इतिहास रच दिया है। प्रश्न संख्या बारह, किस राज्य सरकार द्वारा वनों के संरक्षण के लिए नीति लाने का निर्णय किया गया है? तो इसका सही उत्तर है राजस्थान। राजस्थान सरकार ने राज्यों में वनों के संरक्षण के लिए एक नीति लाने का निर्णय किया है। राज्य सरकार ने घर घर औषधि योजना भी शुरू की है, जिसके तहत लोगों को विभिन्न प्रकार के औषधि पौधे दिए जाएंगे। प्रश्न संख्या तेरह, सी एस I R द्वारा किस राज्य में natural ventilated poly house facility का उद्घाटन किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है Punjab. C S I R central mechanical engineering research institute Durgapur के निदेशक ने पंजाब के लुधियाना में natural ventilated poly house facility का उद्घाटन किया है। प्रश्न संख्या चौदह, भारतीय ऑटो एक्सपो मोटर शो कब तक के लिए स्थगित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है 2022। भारतीय auto expo motor show Covid 19 महामारी के कारण 2022 तक स्थगित कर दिया गया है। भारत में कार शो घरेलू कार निर्माताओं के लिए नए मॉडल और तकनीकियों को प्रदर्शित करने का यह एकमात्र मंच है। प्रश्न संख्या पंद्रह, किस देश में सैन्य शासक द्वारा प्रधानमंत्री की भूमिका ग्रहण की गई है? तो इसका सही उत्तर है म्यांमार। म्यांमार के सैन्य शासक मिन आंग ह्लाइंग ने नवगठित कार्यवाहक सरकार में प्रधानमंत्री की भूमिका ग्रहण की है। यह सेना द्वारा एक नागरिक सरकार को सत्ता हथियाने के छह महीने बाद हुआ है। दोस्तों, आज के प्रश्नों की श्रृंखला हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे अन्य लोगों को शेयर भी करें। धन्यवाद।